हेलो नमस्ते गाइस, तो कैसे हो आप लोग। आज मैं आपको बताऊंगी कि ये आने वाला महीना धनु राशि वाले जातकों के लिए कैसा रहेगा, तो गौर से बने रहिएगा। अगर हम धनु राशि वाले जातकों के कार्य क्षेत्र की बात करें तो ये महीना सितंबर महीना धनु राशि वाले जातकों के लिए बहुत ही अच्छा साबित होने वाला है, बहुत ही लाभदायी साबित होगा। यह महीना उनके कार्यक्षेत्र में बढ़ोतरी लाएगा और उनको प्रगति प्राप्त कराएगा, उनकी मान प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। यह माह दरमियान उनके करियर करियर में बहुत ही प्रगति होगी और उनका करियर आसमान चूमेगा। यह माह दरमियान उनको बहुत ही प्रगति मिलती हुई नजर आ सकती है और नौकरी धंधे में भी प्रगति होगी और व्यापार धंधे में भी प्रगति हो सकती है। यह महीना उनके लिए बहुत ही लाभदायी साबित हो सकता है। लेकिन यह माह दरमियान जातकों को इस बात का अहंकार भी हो सकता है और वो लोग अहंकारी बन सकते हैं और इसी वजह से उनके अहंकार की वजह से उनका किसी के साथ वाद विवाद भी हो सकता है। इसी वजह से उनके घमंड की वजह से उनका किसी के साथ झगड़ा हो सकता है या फिर वो लोग वाद विवाद में फंस सकते हैं। इसीलिए जातक को ज़्यादा अहंकार नहीं रखना है और अपनी वाणी पर और अपने गुस्से पर कंट्रोल रखना है और वाद विवाद से बचना है, वरना उनको परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है और उनकी मान प्रतिष्ठा घट सकती है, उनका मतलब नाम खराब हो सकता है। इसीलिए जातक को इस बात का संपूर्ण ख्याल रखना है कि उनको अपनी प्रगति से खुश होना है, लेकिन अहंकार नहीं करना है, वरना उनको परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। अगर जातक की आर्थिक स्थिति के बारे में बात करें तो ये महीना पहले से ज़्यादा अनुकूल रहने वाला है। अगर उनकी आर्थिक स्थिति में बात करें तो उनकी आर्थिक स्थिति में सुधार होता हुआ नजर आएगा और पहले कई टाइम से अगर उनको आर्थिक तंगी चल रही है तो वो दूर होती हुई नजर आएगी। उनको अचानक से धन लाभ भी हो सकता है, जिससे उनकी आर्थिक स्थिति में सुधार हो सकता है। वाहन से, भूमि से, मतलब अचानक से कहीं से लाभ होने की संभावना रहेगी। अगर वो लोग कहीं कोई ज़मीन में निवेश करेंगे तो उससे उनको लाभ हो सकता है। यह माह दरमियान आपको कहीं से अचानक से भी धन लाभ होने की संभावना रहेगी। इस माह दरमियान जातक को अच्छा धन लाभ होने की संभावना है। इसी वजह से जातक को अपना धन का बहुत ही कोई अच्छी जगह पर निवेश करना चाहिए, जिसकी वजह से उनको फ्यूचर में लाभ हो सके। इसकी वजह से अगर आपको ज़रूर लगे तो अपने घर परिवार के किसी बड़े बुजुर्ग की भी सलाह ले सकते हो या फिर आपके हित जो आपका हित इच्छते हो उनकी भी सलाह ले सकते हो।
अगर आपके स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य के हिसाब से भी ये महीना आपके लिए अच्छा रहने वाला है। आपका स्वास्थ्य अच्छा रहने की संभावना है और आपके स्वास्थ्य में अगर पहले से कोई बीमारी है तो उसमें धीरे धीरे सुधार होता हुआ नजर आ सकता है। यह माह दरमियान आपका स्वास्थ्य अच्छा रहने की संभावना है, लेकिन यह माह दरमियान आप अपने घर वालों के स्वास्थ्य को लेकर थोड़ा परेशान हो सकते हो। घर परिवार में अगर कोई बड़े बुजुर्ग है तो उनकी सेहत को लेकर आपको टेंशन रह सकता है, जिसकी वजह से आपको मेंटल स्ट्रेस महसूस हो सकता है। इसीलिए आपको अपने स्ट्रेस को कंट्रोल रखना है और अपने और अपने परिवार के खान पान पर ध्यान देना है और शांति से रहना है, जिससे आपकी और आपके परिवार की सेहत अच्छी रहेगी। माह दरमियान आपका अपने परिवार में किसी से झगड़ा हो सकता है। अगर आपका पहले से घर में विवाद चल रहा है तो उसमें बढ़ोतरी हो सकती है। इसीलिए यह माह दरमियान आपको संपूर्ण तरीके से अपनी वाणी पर और अपने गुस्से पर कंट्रोल रखना है, वरना आपका झगड़ा ज़्यादा बढ़ सकता है और मतलब परिवार में प्रॉब्लम्स आ सकती है, दूरियां बढ़ सकती है और मामला बहुत ही बेचीदा हो सकता है। इसीलिए आपको इस बात का ख्याल रखना है कि आपको अपनी वाणी पर संयम रखना है और अपने गुस्से पर कंट्रोल रखना है और सारा कुछ शांति से सुलझाना है। यह राशि से मिलने वाले अच्छे फलों को पाने के लिए और बुरे फलों को कम करने के लिए जातक को प्रतिदिन शिव भगवान की पूजा करनी है, उनकी आराधना करनी है और उनको जल चढ़ाना है। इससे उनकी सारी मनोकामना पूर्ण होगी और साथ ही में उनको गरीबों को दान करना है, जिससे भगवान उनकी सारी मनोकामना पूर्ण करेंगे और उनके सारी समस्याएं हल होगी।